शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की फिल्म पठान का गाना बेशरम रंग रिलीज होते ही विवादों में आ गया है। फिल्म के नाम और फिल्म में दीपिका पादुकोण द्वारा पहनी गई बिकनी को लेकर अब सोशल मीडिया पर इस गाने की जमकर आलोचना हो रही है। हिंदू के साथ साथ मुस्लिम संगठन भी इस गाने को लेकर कई सारे विवाद खड़े करते हुए नजर आ रहे हैं। एक तरफ हिंदू संगठन का दावा है कि दीपिका पादुकोण को जानबूझकर भगवा रंग की बिकनी पहनाई गई और गाने के बोल इस तरह रखे गए हैं, और दूसरी तरफ मुस्लिम संगठन का कहना है कि पठान फिल्म का नाम बदला जाना चाहिए क्योंकि इसमें औरतों का अश्लील डांस करवाया जा रहा है। वहीं इसी बीच महाराष्ट्र में भाजपा नेता राम कदम भी पठान के विरोध में खुलकर उतरे हैं। राम कदम ने शुक्रवार को ट्वीट कर पठान फिल्म का विरोध किया। राम कदम ने कहा, देश का साधु संत के अलावा सोशल मीडिया पर लोग और कई हिंदू संगठन इस फिल्म का विरोध कर रहे हैं। महाराष्ट्र में अभी हिंदुत्व विचारधारा वाली सरकार है, बेहतर होगा फिल्म निर्माता अपना रुख स्पष्ट करे। उन्होंने अगले ट्वीट में लिखा, हिंदुत्व का अपमान करने वाले कोई भी फिल्म हो या सीरियल हो, वो महाराष्ट्र में नहीं चल पाएगी। जेएनयूधारी क्या जनेऊधारी विचारधारा को जानबूझकर आहत करने का क्या ये दुस्साहस है। शाहरुख खान ने अपनी फिल्म के गाने पर हुए विवाद को लेकर प्रतिक्रिया भी दी। कोलकाता के कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि दुनिया चाहे कुछ भी करे, लेकिन मेरे जैसे लोग हमेशा पॉजिटिव रहेंगे। Bureau report, Metro Mumbai.